नमस्कार दोस्तों, मैं अजय सिंह आपका स्वागत करता हूं SSC MAKER के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों इस वीडियो में हम Railway Ntpc परीक्षा की एनालिसिस करेंगे, जो दोस्तों आपकी परीक्षा हुई है 9 फरवरी 2021 के डेट में। इस वीडियो में दोस्तों हम फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट के सभी प्रश्नों को देखेंगे, मैथ्स के क्वेश्चन देखेंगे, रीजनिंग के, जीएस के, साइंस के जितने भी दोस्तों क्वेश्चन पूछे गए हैं सभी प्रश्नों के हंड्रेड सही आंसर के साथ देखेंगे। और इस वीडियो में दोस्तों हम आपको ये भी बताएंगे आगामी किसी भी डेट में किसी भी शिफ्ट में आपका एग्जाम है तो आप कौन से कौन से टॉपिक को अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिए कि एग्जाम को आप अच्छे से पास कर जाए। और हम आपको ये भी बताएंगे कि कौन से कौन से टॉपिक से ज्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो आइए दोस्तों पहले देखते हैं हम सेकंड शिफ्ट के क्वेश्चन। देखिए दोस्तों पहले हम देखेंगे सेकंड शिफ्ट का क्वेश्चन, उसके बाद दोस्तों रिवीजन के तौर पे फर्स्ट शिफ्ट का भी क्वेश्चन देखेंगे। फर्स्ट शिफ्ट वाला दोस्तों इसके पहले हम वीडियो दे चुके हैं, तो ध्यान से देखिएगा प्रश्नों को दोस्तों, प्रश्नों को नोट जरूर करिए क्योंकि Railway Ntpc परीक्षा में ज्यादातर प्रश्न रिपीट भी कर रहे हैं, ठीक है। तो अच्छे से देखिए। और हम आपको बता दें अगर आप नए हैं तो टेलीग्राम को दोस्तों जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, कमेंट बॉक्स में है। टेलीग्राम पर हम इसकी पीडीएफ दे देंगे, पीडीएफ डाउनलोड करके एक बार अपने आप से भी अच्छे से जरूर पढ़ लीजिएगा। और इसके पहले की सारी पीडीएफ दोस्तों हम टेलीग्राम पे दे दिए हैं। तो देखिए पहला क्वेश्चन पूछा गया है, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, हमेशा ये प्रश्न पूछा जाता है एग्जाम में। प्रश्न है दोस्तों, असहयोग आंदोलन कब प्रारंभ हुआ? तो दोस्तों असहयोग आंदोलन 1 अगस्त 1920 को प्रारंभ हुआ। कब हुआ दोस्तों? 1 अगस्त 1920, याद रखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, दूसरा क्वेश्चन पूछा गया है, ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? तो दोस्तों ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राम मोहन राय ने की थी। किसने की थी दोस्तों? राजा राम मोहन राय। ये प्रश्न हम आपको बता दें दोस्तों, इंपॉर्टेंट प्रश्न है और रिपीटेड क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर के पेपर से लिया गया क्वेश्चन है, ठीक है, तो आप अच्छे से याद कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन है तीसरा क्वेश्चन, ये पिछले दिन भी क्वेश्चन आया था। क्वेश्चन ये है दोस्तों, क्रिकेट विश्व कप उन्नीस सौ तिरासी में टीम इंडिया के कप्तान कौन थे? ठीक है, कैप्टन कौन थे? तो आंसर होगा दोस्तों कपिल देव, ठीक है। उन्नीस सौ तिरासी में कौन कैप्टन थे दोस्तों जो विश्व कप हुआ था? कपिल देव, ठीक है, इनका नाम भी आप लोग याद रखिएगा, ये भी प्रश्न हमेशा पूछा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन है चौथा क्वेश्चन। चौथा क्वेश्चन हम आपको बता दें दोस्तों, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है और मोस्ट रिपीटेड प्रश्न है, हमेशा पूछा जाने वाला प्रश्न है, इसका आंसर आप अभी याद कर लीजिए। क्वेश्चन है एटीएम का फुल फॉर्म क्या है? एटीएम जो आप लोग यूज करते हैं पैसे के लेन देन के लिए, तो आपको पता होना चाहिए एटीएम का फुल फॉर्म, ठीक है। तो एटीएम का फुल फॉर्म होता है ऑटोमेटेड टेलर मशीन। क्या होता है दोस्तों? ऑटोमेटेड टेलर मशीन होता है, याद रखिएगा, ठीक है, अभी याद कर लीजिए, ठीक है। और यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, क्या है? ऑटोमेटेड टेलर मशीन है, ठीक है, अच्छे से याद कर लीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं और हम आपको बता दें दोस्तों, ये प्रीवियस ईयर के पेपर से पूछा गया प्रश्न है, प्रीवियस ईयर के पेपर से भी ज्यादातर क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं, तो अच्छे से पेपर भी पूरा तैयार कर लीजिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फुल फॉर्म से रिलेटेड एक और क्वेश्चन आया है दोस्तों, ईवीएम का फुल फॉर्म क्या है? ईवीएम, ईवीएम का तो आप नाम सुने ही होंगे ना, तो ईवीएम का फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, जिससे दोस्तों वोट दिया जाता है। जो मशीन होती है ना वोट देने वाली, जहां पे जाके बटन टिपते हैं, ठीक है, तो वो जो मशीन होती है वो क्या बोला जाता है, ईवीएम बोला जाता है। और उसका फुल फॉर्म क्या होता है, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन होता है, ठीक है। तो याद रखिएगा, ये भी हमेशा पूछा जाता है, ये रेलवे में नहीं बल्कि अदर एग्जाम में भी प्रश्न ये कई बार पूछा जा चुका है। तो आप इसे दोस्तों अभी याद कर लीजिए। और प्रीवियस ईयर के पेपर में भी ये क्वेश्चन पूछा गया है, रिपीटेड क्वेश्चन है। हम आपको बता दें दोस्तों, आप लोग प्रीवियस ईयर के पेपर जरूर तैयार कर लीजिए। पूरी पेपर नहीं तैयार कर पा रहे हैं तो SSC MAKER के द्वारा दोस्तों एक स्पेशल E-book लॉन्च की गई है। इस E-book में दोस्तों हम आपको बता दें प्रीवियस ईयर के सारे इंपॉर्टेंट और रिपीटेड प्रश्न शामिल है, तो उस E-book को भी आप लेके जरूर पढ़ लीजिए। आइए E-book के बारे में थोड़ी सी जानकारी दे देते हैं, उसके बाद दोस्तों हम नेक्स्ट क्वेश्चन कराते हैं। देखिए दोस्तों, ये SSC MAKER के द्वारा स्पेशल E-book लॉन्च की गई है। ये E-book दोस्तों Railway Ntpc GROUP D परीक्षा के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस E-book में दोस्तों हम आपको बता दें प्रीवियस ईयर के सारे इंपॉर्टेंट और रिपीटेड प्रश्न शामिल है। इस E-book में दोस्तों 1500 प्लस क्वेश्चन है, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो मोस्ट रिपीटेड प्रश्न है, उन्हीं प्रश्नों को इस E-book में शामिल किया गया है। इस E-book में दोस्तों हम आपको बता दें पंद्रह प्लस क्वेश्चन में क्या मिलेगा, साइंस के बीस सेट, जनरल अवेयरनेस के बीस सेट, जीएस के वन लाइनर पच्चीस सेट, मैथ्स के एक सौ दस मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और रीजनिंग के सौ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। दोस्तों मैथ्स और रीजनिंग फुल डिटेल वे में स्टेप बाय स्टेप सॉल्व किया गया है, आपको समझने में कहीं पे भी समस्या नहीं होगी। अब तक की दोस्तों ये बेस्ट E-book है क्योंकि इसमें प्रीवियस ईयर के सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न शामिल है। दोस्तों आपके एग्जाम में एक से दो दिन का भी टाइम है तो आप इस E-book को लेकर अच्छे से पढ़ सकते हैं क्योंकि इसमें सिलेक्टेड क्वेश्चन ही है जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। इस E-book को दोस्तों आप लेंगे कहां से, इसका लिंक दोस्तों हम नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए, कमेंट बॉक्स में भी लिंक है, कहीं पे भी क्लिक करके इस E-book को जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा। E-book की कीमत मात्र फोर्टी नाइन रुपीज है। अगर आपको डाउनलोड या पेमेंट करने में किसी प्रकार की समस्या भी होती है तो दोस्तों ये SSC MAKER का कस्टमर केयर नंबर है seven zero eight zero one zero eight triple five, आप इस नंबर पे कॉल करके बात भी कर सकते हैं। ये अब तक की दोस्तों बेस्ट E-book है, इस E-book को लेके एक बार आप जरूर पढ़िए, आपके एग्जाम में इससे बहुत हेल्प मिलेगी। आइए दोस्तों देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखिएगा दोस्तों अगला क्वेश्चन आपका ये रहा छठा क्वेश्चन, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हमेशा पूछा जाने वाला दोस्तों प्रश्न है, याद रखिएगा। प्रश्न है बच्चों में रिकेट्स किस विटामिन की कमी के कारण होता है? बच्चों में रिकेट्स दोस्तों जो होता है ना, बीमारी होती है, वो किस विटामिन की कमी के कारण होता है? तो आंसर होगा विटामिन डी, और कैल्शियम के कारण भी होता है। तो विटामिन पूछा है तो विटामिन डी बोलेंगे, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा। और एक बात और बता दूं, क्वेश्चन आपको अच्छे लग रहे हैं दोस्तों, समझ में आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, शेयर भी फटाफट कर दीजिए फेसबुक, व्हाट्सएप, टेलीग्राम, जितने भी दोस्तों आपके पास स्टडी रिलेटेड ग्रुप है। और जो नए स्टूडेंट हैं, अभी तक आप लोग दोस्तों हमसे नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।
नोटिफिकेशन बेल को भी दोस्तों जरूर ऑन कर लीजिए ताकि Railway Ntpc परीक्षा के लिए और GROUP D परीक्षा के लिए हम जितनी भी इंपॉर्टेंट वीडियो दे उसकी आपको नोटिफिकेशन मिले। तो चैनल से जरूर जुड़ जाइएगा, इस चैनल से आपको बहुत लाभ मिलेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सातवां क्वेश्चन देखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट और रिपीटेड क्वेश्चन है, याद रखिएगा, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखिए, क्योंकि रेलवे एग्जाम में ज्यादातर क्वेश्चन रिपीट भी कर हो सकता है ये प्रश्न फिर से आगामी किसी डेट में देखने को मिल जाए, ठीक है, तो याद रखिएगा सभी प्रश्नों को नोट जरूर किया करिए। प्रश्न है, रानी लक्ष्मीबाई की मृत्यु कब हुई थी? मृत्यु पूछा है दोस्तों, तो रानी लक्ष्मीबाई की मृत्यु 18 जून अठारह सौ अंठावन को हुई थी, ठीक है। जन्म भी याद रखिएगा दोस्तों, जन्म उनका कब हुआ था? 19 नवंबर दोस्तों हम आपको बता दें 1828 को। कब हुआ था दोस्तों? 19 नवंबर 1828 को रानी लक्ष्मीबाई जी का जन्म हुआ था और मृत्यु 18 जून अठारह सौ अंठावन को, ठीक है, दोनों याद रखिएगा, ठीक है, हो सकता है किसी दिन जन्म पूछ ले, ठीक है। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, रीजनिंग का क्वेश्चन है। अब हम आपको बता दें दोस्तों, NTPC परीक्षा में रीजनिंग और मैथ सिंपल आ रहे हैं, टेंशन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। अगर आप नए स्टूडेंट हैं तो आप लोग क्या करिए दोस्तों, क्रैश कोर्स वाला वीडियो जरूर देख लीजिएगा। हम आप लोगों के डिमांड पे दोस्तों क्रैश कोर्स फ्री में कराए हैं और प्लेलिस्ट बनी हुई है क्रैश कोर्स की, प्लेलिस्ट में जाके क्रैश कोर्स वाला वीडियो आप लोग जरूर कंप्लीट करिए। क्रैश कोर्स करके जाएंगे एग्जाम में आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, बहुत अच्छे से सारे प्रश्न सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। तो देखिए आठवां क्वेश्चन पूछा गया है कि दी गई समीकरण में, सॉरी दी गई श्रृंखला में लुप्त संख्या ज्ञात कीजिए। यहां पे एक संख्या गायब है, यहीं पे बताना है कौन सी संख्या होगी क्वेश्चन मार्क पे, ठीक है। तो देखिए पहले तो श्रृंखला की संख्या देखिए चार दस बाईस क्वेश्चन मार्क चौरानवे, थोड़ा सा ध्यान देंगे तो प्रश्न का आंसर मिल जाएगा, ठीक है। कैसे देखिए, चार के बाद दस है, अगर मैं बोलूं दो गुना कर दीजिए और दो जोड़ दीजिए, चार गुना के आठ, दो जोड़ देंगे दस, फिर यहाँ पे है ना, तो यहाँ पे भी क्या करिए दो गुना कर दीजिए और दो जोड़ दीजिए, दस गुना के बीस, बीस में दो जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों बाईस। इस प्रकार से, इसी प्रकार से यहाँ पे दोस्तों क्या होगा क्वेश्चन मार्क पे बताइए, बाईस का दो गुना करेंगे, क्या करेंगे दो गुना करेंगे और दो जोड़ेंगे, बाईस गुना के चौवालीस, चौवालीस में दोस्तों दो जोड़ेंगे तो क्या होगा फोर्टी सिक्स, यानी इस क्वेश्चन मार्क पे क्या हो जाएगा दोस्तों फोर्टी सिक्स हो जाएगा, ठीक है। अब आगे क्या करेंगे फोर्टी सिक्स से देखिए फोर्टी सिक्स का दो गुना करके दो जोड़ेंगे तो देखेंगे क्या नाइंटी फोर आ रहा है, तो फोर्टी सिक्स का दोस्तों दो गुना करेंगे तो नाइंटी टू होगा, नाइंटी टू में दो जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा नाइंटी फोर हो जाएगा, छियालीस गुना के बानवे, दो जोड़ेंगे चौरानवे, समझ रहे हैं ना, यानी क्वेश्चन मार्क पे क्या होगा फोर्टी सिक्स छियालीस होगा। तो दोस्तों हम उम्मीद करते हैं आप इस प्रश्न को बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन इस टाइप का आया है, आसान क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेना है। क्रैश कोर्स अगर आप कंप्लीट कर लेंगे ना तो आपको टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेंगे, आप बोलेंगे कि हाँ सारे प्रश्न सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। देखिए क्वेश्चन ये है दोस्तों, बोल रहे हैं ध्यान दीजिएगा, पूनम विराट से किस प्रकार संबंधित है यदि वह उसे अपनी मां के पिता की इकलौती पुत्री की इकलौती बहू बताता है, ठीक है, कौन बताता है? विराट, ठीक है। अब बताइए विराट की पूनम क्या लगेगी, इस प्रकार से पूछ रहे हैं। तो अब देखिए क्वेश्चन कभी भी इस टाइप का है दोस्तों ब्लड रिलेशन का, तो आप अपने से रिलेट करिएगा, तुरंत आंसर मिल जाएगा, ठीक है। मान लीजिए आप विराट है, ठीक है, कोई लड़की पूनम है, उसकी आप परिचय करा रहे हैं, क्या कह रह, कह रहे हैं दोस्तों, यदि वह, यानी यदि वह उसे अपनी माँ के, मान लीजिए आप विराट हैं, आपकी माँ के पिता की इकलौती पुत्री, पिता के, देखिए आपके माँ की, मान लीजिए आप विराट है, ठीक है, आपके माता जी की, जो माता जी हैं उनके पिताजी की इकलौती पुत्री कौन होगी? आपकी मामी होगी। समझ रहे ना, ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान देना है, ज्यादा नहीं। अपनी माँ के पिता की इकलौती पुत्री, अपनी मम्मी के पिताजी कौन होंगे? नाना, ठीक है, नाना जी की इकलौती पुत्री कौन होगी? एक ही पुत्री है, वो होगी आपकी मम्मी। इकलौती पुत्री की इकलौती बहू है, यानी एक ही बहू है, वो कौन है दोस्तों? उसकी बहू है। तो विराट की वो क्या लगेगी दोस्तों बताइए? पत्नी लगेगी। पूनम क्या लगेगी? पत्नी। आंसर क्या होगा? पत्नी। एक बार और समझाता हूं, कुछ नहीं करना है। मान लीजिए आप विराट हैं, बोल रहे हैं यदि वह उसे अपनी मां के पिता की इकलौती पुत्री, मां के पिता की इकलौती पुत्री कौन होगी? मां ही होगी। और मां की दोस्तों इकलौती बहू है, मान लीजिए आपकी मां की इकलौती एक ही बहू है, तो कौन होगी दोस्तों? वो आपकी पत्नी होगी ना। आंसर होगा पत्नी। बस कुछ भी नहीं करना है, पेन उठाने की भी जरूरत नहीं है, डायग्राम कोई बनाने की भी जरूरत नहीं है। ऐसे प्रश्नों को सेकंडों में आंसर दिया जाता है, बस अपने से रिलेट करके। तो दोस्तों हम उम्मीद करते हैं आप इस प्रश्न को बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, मैथ का क्वेश्चन है। क्वेश्चन कुछ इस टाइप का आया है और इस टाइप के प्रश्न हमेशा पूछे जाते हैं। आसान तरीका बता रहा हूं, पहले प्रश्न को कॉन्सेप्ट क्लियर करिएगा, अच्छे से समझिएगा। प्रश्न है, एक वस्तु को किसी मूल्य पर बेचने पर एक व्यक्ति को 20% का लाभ होता है, यदि वह उसे दोगुने मूल्य पर बेचे तो कितने प्रतिशत का लाभ होगा। तो ज्यादातर स्टूडेंट ये सोचते हैं कि किसी वस्तु को किसी मूल्य पर बेचते हैं, ठीक है, किसी मूल्य पर बेचते हैं 20% का लाभ होता है, दोगुने मूल्य पर बेचेंगे तो 20 दुना के 40% का लाभ होगा। डायरेक्ट 40% आंसर दे देते हैं, ऑप्शन में दिया भी रहता है और आंसर क्या हो जाता है, गलत हो जाता है। तो ऐसे प्रश्न का आंसर नहीं देना है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, पहले समझने का प्रयास करिए, प्रश्न समझा रहा हूं पहले समझिए। देखिए प्रश्न बोल रहा है एक वस्तु को किसी मूल्य पर बेचने पर, मान लीजिए सौ रुपए की वस्तु है, हम उसे बेच रहे हैं कितने में, 120 में, ठीक है, तो 20% का लाभ हो रहा है, यानी 20 रुपए ज्यादा में बेच रहे हैं तभी तो 20% का लाभ होगा 100 पे, ठीक है, ऐसे समझिएगा। यदि वह उसके दो गुने मूल्य पर बेचे, 120 है, इसका दो गुना कर दीजिए, दो गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा 240, 240 में बेचे तो कितने प्रतिशत का लाभ होगा। सौ रुपए की वस्तु है, 240 में बेच रहे हैं तो लाभ कितने का होगा दोस्तों, 240 में से 100 घटा देंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, 140 रुपए का लाभ होगा। किस पे लाभ होगा दोस्तों, 100 रुपए पे लाभ होगा। परसेंटेज में पूछ रहा है, गुने 100, 100 से 100 कैंसिल, आंसर क्या हो जाएगा 140 परसेंट का लाभ। 40 परसेंट का लाभ नहीं 140 परसेंट का लाभ होगा, क्योंकि मूल्य दो गुना हो गया है। ध्यान दीजिएगा, आंसर होगा 140 परसेंट। तो दोस्तों हम उम्मीद करते हैं आप इस प्रश्न को बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, रेशियो का क्वेश्चन है, इस टाइप का क्वेश्चन पूछा गया है, सिंपल क्वेश्चन है, कुछ नहीं करना है। ऐसे प्रश्न हम आपको क्रैश कोर्स में भी कराए हैं और उससे पहले भी हम आपको पढ़ाए हैं, ठीक है। क्वेश्चन देखिए, बोल रहे हैं यदि a बराबर टू बाई थ्री बी और b बराबर थ्री बाई फोर सी है तो a टू सी का मान कितना होगा, ये पूछ रहा है। कुछ भी नहीं करना है दोस्तों, यहां पे ध्यान दीजिएगा, a बराबर टू बाई थ्री बी लिख रहा है ना, b उधर है गुने में तो बराबर किधर आएगा तो भाग में हो जाएगा, यानी a बाई क्या हो जाएगा b हो जाएगा, बराबर क्या होगा दोस्तों टू बाई थ्री, समझ रहे हैं ना। b यहाँ पे अभी इस वाले देखिएगा दूसरा, b बराबर थ्री बाई फोर सी है ना, तो b बराबर b बाई यहाँ c गुने में है, उधर आएगा बराबर किधर आएगा तो क्या होगा भाग में हो जाएगा, यानी b बाई सी बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों थ्री बाई फोर हो जाएगा। पूछ क्या रहा है दोस्तों, a is to सी पूछ रहा है, तो एक बार क्या करिए दोस्तों यहां पे ऐसे करिए, a बाई बी गुने b बाई सी, ठीक है, बराबर टू बाई ए थ्री है और गुने क्या कर लीजिए थ्री बाई फोर, बस। अब यहां देखिए b से b कैंसिल हो जाएगा, a बाई सी बच गया, यानी a is to सी बच गया। थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, ठीक है, वन बाई टू। यानी कहने का मतलब है ये a बाई बी बराबर बचा क्या दोस्तों वन बाई टू, यही बचा ना। तो a बाई बी का मतलब क्या होता है दोस्तों a is to be, यही सॉरी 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 ध्यान दीजिएगा यहां पे a बाई बी नहीं है, यहां पे देखिए बचा क्या है दोस्तों, यहां ध्यान दीजिए, यहां c बचा है, क्या बचा है c। तो a बाई सी बराबर क्या होगा दोस्तों one by two, A by C का मतलब क्या होगा दोस्तों a is to C, A is to C बराबर क्या होगा दोस्तों वन इज टू टू, यही आंसर हो जाएगा। क्या होगा दोस्तों वन इज टू टू आंसर हो जाएगा, एक अनुपात दो। तो दोस्तों हम उम्मीद करते हैं आप इस प्रश्न को बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। रेशियो प्रोपोर्शन से इस टाइप के क्वेश्चन दोस्तों डेली पूछे जा रहे हैं, हर शिफ्ट में पूछे जा रहे हैं। रेशियो प्रोपोर्शन की दोस्तों हम पूरी क्लास लिए हैं, बहुत ही अच्छे तरीके से क्रैश कोर्स में कराए हैं, तो रेशियो प्रोपोर्शन वाला वीडियो आप लोग जरूर देख लीजिएगा। चाहिए अभी हम देखते हैं दोस्तों फर्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चन, रिवीजन के तौर पर फटाफट देख लीजिए दोस्तों, ध्यान दीजिएगा। चलिए देखिएगा पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, जो स्टूडेंट देख लिए हैं एक बार और देख लें क्योंकि क्वेश्चन याद हो जाएंगे, क्योंकि इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट और रिपीटेड क्वेश्चन पूछे गए हैं शिफ्ट फर्स्ट में। शिफ्ट फर्स्ट में पहला क्वेश्चन पूछा गया दोस्तों, डीआरडीओ की स्थापना कब हुई थी? तो वर्ष उन्नीस सौ अंठावन में दोस्तों डीआरडीओ की स्थापना हुई थी, याद रखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? तो लुम्बिनी में हुआ था दोस्तों गौतम बुद्ध का जन्म। काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, रिपीटेड प्रश्न है, याद रखिएगा।
नेक्स्ट देखिएगा, अगला क्वेश्चन पूछा गया है, विश्व बैंक की स्थापना कब हुई थी? तो ऑप्शन में इस टाइप से पहले ऑप्शन में था दोस्तों प्रथम विश्व युद्ध के पहले, दूसरे ऑप्शन में था दोस्तों प्रथम विश्व युद्ध के दौरान, और तीसरे ऑप्शन में था कि द्वितीय विश्व युद्ध के पहले, और चौथे ऑप्शन में था द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान। तो आंसर होगा दोस्तों चौथा ऑप्शन द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान, यानी प्रश्न इस टाइप से विश्व युद्ध से रिलेटेड ऑप्शन दे दिया था। तो आपको पता होना चाहिए विश्व युद्ध भी कब हुआ था, यानी कि एक प्रश्न में ये दो प्रश्न पूछ लिया, ध्यान दीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। विश्व बैंक की स्थापना दोस्तों द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान हुई थी, कब हुई थी? 1944 में। आपको पता होना चाहिए 1944 में जब हुई थी तो उस टाइम पे द्वितीय विश्व युद्ध चल रहा था। द्वितीय विश्व युद्ध उन्नीस सौ उनतालीस से 1945 के बीच चला, ठीक है, ये चला था ना उन्नीस सौ उनतालीस से 1945 तक चला था। तो यहां पे समझिएगा तो 1944 में हुआ तो ये क्या हो जाएगा, द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों हम उम्मीद करते हैं प्रश्न को आप समझ रहे होंगे और याद भी कर रहे होंगे। चलिए आगे देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हमेशा दोस्तों ये प्रश्न पूछा जाता है। आंसर याद रखिएगा एओ ह्यूम। एओ ह्यूम दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन पूछा है अरब सागर की रानी किसे कहते हैं? तो कोचीन को दोस्तों अरब सागर की रानी कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मंगल ग्रह के कितने उपग्रह हैं? तो मंगल ग्रह के दो उपग्रह हैं, कौन कौन दोस्तों? फोबोस और डेमोस। फोबोस और डेमोस दो मंगल ग्रह के उपग्रह है। काफी इंपॉर्टेंट है, यह भी प्रश्न हमेशा रिपीट होता है, आप इसे भी दोस्तों अभी याद कर लीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट और मोस्ट रिपीटेड, पीडीएफ का फुल फॉर्म क्या होता है? तो पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट होता है। क्या होता है दोस्तों? पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट होता है पीडीएफ का फुल फॉर्म, और बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप इसे अभी याद कर लीजिए। और एक बात और बता दूं दोस्तों, कंप्यूटर से हर दिन हर शिफ्ट में दोस्तों दो से तीन प्रश्न पूछे जा रहे हैं। जो कंप्यूटर के टॉप थर्टी क्वेश्चन हैं, जो रेलवे में पिछले पंद्रह वर्षों में बार बार पूछे गए हैं, उन प्रश्नों की वीडियो बना के दोस्तों हम नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए हैं, कमेंट बॉक्स में भी लिंक है, और दूसरे चैनल पे है, उस चैनल से भी आप लोग जरूर जुड़ जाइएगा, ठीक है। और उस पर मैम भी आपको टॉप फिफ्टी फुल फॉर्म से रिलेटेड कंप्यूटर के जो होते हैं उसकी वीडियो प्रोवाइड की है, तो उसे भी देख लीजिएगा, ठीक है। नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, टॉप कंप्यूटर क्वेश्चन करके उस लिंक से आप लोग जाइए, चैनल से भी जरूर जुड़ जाइए और उस चैनल से आप भी आप लोग लाभ जरूर उठाइए। Railway NTPC GROUP D के लिए जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है, सारे टॉपिक उस चैनल पे कवर कराए जा रहे हैं। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आठवां क्वेश्चन, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रश्न है विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान किस देश का है? तो है वो दोस्तों भारत का। ये तो आपको पता ही होगा क्योंकि ये क्वेश्चन कई बार कराया जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मलेरिया की दवा किस पौधे से प्राप्त होती है? तो आंसर होगा सिनकोना की छाल से, ठीक है, याद रखिएगा।
आगे देखिएगा दोस्तों, ये रीजनिंग का क्वेश्चन है। रीजनिंग का क्वेश्चन दोस्तों हम फर्स्ट वीडियो में कराए हैं, इसके पहले वाला वीडियो देख लीजिएगा, उसमें इसको फुल डिटेल वे में समझाए हैं। ये भी रीजनिंग का क्वेश्चन है, फर्स्ट वाला वीडियो देखेंगे तो फुल डिटेल वे में अच्छे तरीके से समझाएं। ये दोस्तों मैथ का क्वेश्चन है, पहला वाला वीडियो देख लीजिएगा, इसके पहले वाला, ठीक है। ये भी मैथ का क्वेश्चन है, इसके पहले वाला वीडियो देख लीजिएगा। फर्स्ट शिफ्ट में इसको फुल डिटेल वे में समझाए हैं मैथ्स और रीजनिंग, ठीक है। मैथ्स और रीजनिंग के लिए आप पहला वाला वीडियो जरूर देख लीजिएगा, उसमें आपको समझ में आ जाएगा किस टाइप के प्रश्नों को कैसे सॉल्व किया जाता है। पेन उठाने की भी आपको जरूरत नहीं है। जो नए स्टूडेंट है ध्यान देंगे। आइए आप लोगों को क्रैश कोर्स के बारे में थोड़ी जानकारी दे दें। देखिए दोस्तों, आप लोग SSC MAKER चैनल पे तो हैं ही, प्लेलिस्ट में जाएंगे तो रेलवे रीजनिंग क्रैश कोर्स के नाम से प्लेलिस्ट बना है जिसमें 38 वीडियोस है। रेलवे मैथ क्रैश कोर्स के नाम से प्लेलिस्ट बना है, इसमें भी 38 वीडियोस है। ये वीडियो दोस्तों कैसे हैं, आपके रेलवे के सिलेबस के अकॉर्डिंग है। जिस प्रकार से आपके सिलेबस में चैप्टर मेंशन किया है वैसे वैसे चैप्टर बाय चैप्टर दोस्तों हम यहाँ पे पूरे क्रैश कोर्स में सभी चैप्टर को कवर किए हैं। और एक बात और बता दूं दोस्तों, यहाँ पे क्रैश कोर्स में हम प्रीवियस ईयर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी कराए हैं, बेसिक से बताए हैं, थ्योरी बताए हैं, पूरी कॉन्सेप्ट बताए, ठीक है। आप लोग क्या करिए, क्रैश कोर्स वाला वीडियो जरूर देख लीजिए। क्रैश कोर्स वाला वीडियो देखेंगे तो आपको एग्जाम में बहुत हेल्प मिलेगी। सारे क्वेश्चन क्रैश कोर्स से ही आ रहे हैं, तो क्रैश कोर्स जरूर कंप्लीट करिए। आप लोगों की डिमांड थी कि सर फ्री में क्रैश कोर्स कराइएगा, तो हम आप लोगों की डिमांड पे दोस्तों क्रैश कोर्स कराएं, ठीक है। आप लोग जो भी डिमांड करते हैं पूरा करते हैं, तो मैं भी जो डिमांड कर रहा हूँ, आप लोग को एग्जाम अच्छे से पास करना है तो आप लोग मन लगा के मेहनत से प्रिपरेशन करिए। तो मेरी भी डिमांड है पूरा करिए और अच्छे से सिलेक्शन लीजिए, माँ बाप का नाम रोशन करिए, साथ ही साथ मेरा भी नाम रोशन होगा, ठीक है। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके हमें जरूर बताइए, अच्छा लगा है लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके जरूर जुड़ जाइए, ताकि रेलवे एग्जाम के लिए हम जितनी भी इंपॉर्टेंट वीडियो दें उसकी आपको नोटिफिकेशन मिले। और E-book को भी लेके दोस्तों जरूर पढ़ लीजिएगा। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में और भी इंपॉर्टेंट प्रश्नों के साथ, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।